नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षण विज्ञान, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। यह UTET 2023 का प्रश्न पत्र है और यदि आप UTET 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हेल्पफुल होगा। तो पहला प्रश्न है, माता-पिता से वंशानुगत रूप से प्राप्त जीन के कारण होने वाले विकास जैसे लंबाई, वजन, मस्तिष्क, हृदय एवं फेफड़े का विकास इत्यादि ये सभी भूमिका को इंगित करते हैं। तो देखिए, ये कहलाती हैं जैविक प्रक्रियाओं की, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसका संज्ञात्मक प्रक्रियाओं से, सामाजिक प्रक्रियाओं से या संवेगात्मक प्रक्रियाओं से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, ये सीधा क्या है, बायोलॉजिकल प्रोसेसेस। अगला क्या है, रोहन आत्मसम्मान प्राप्त करने की ओर बढ़ता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उक्त कथन के संदर्भ में सही है? वह आत्मसिद्धि स्तर से एक पद आगे है? नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी तो आत्मसम्मान प्राप्त करने की ओर बढ़ रहा है। दूसरा है, वह आत्मसिद्धि स्तर से एक पद पीछे है, तो यही आंसर सही होगा कि वह आत्मसिद्धि स्तर से एक पद पीछे है, तभी तो वो उसको प्राप्त करेगा। तो इसके लिए आपने सेकंड सेमेस्टर में मैस्लो जो है उसका अभिप्रेरणा का जो सिद्धांत है, यदि वो पढ़ा होगा तो यहाँ से ये प्रश्न हो जाएगा। अगला है, एनईपी 2020 किस प्रकार के प्रगति कार्ड की अनुशंसा करती है? तो ये करती है 360 डिग्री समग्र प्रगति कार्ड। ठीक है, जो 360 डिग्री होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड है उसकी बात ये करती है। अगला है, प्रशस्त क्या है? तो प्रशस्त है विद्यालय हेतु दिव्यांगताओं की आरंभिक जांच सूची। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखें, हावर्ड गार्डनर ने अवधारणा दी, तो उन्होंने अवधारणा दी थी बहुबौद्धिकता की, मल्टीपल इंटेलिजेंस। ठीक है, ये आपने फर्स्ट सेमेस्टर में देखा होगा। अगला है अभिक्षमता है। अभिक्षमता क्या है? तो अभिक्षमता होती है किसी कार्य को अच्छे से करने की विशिष्ट क्षमताएं। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला है, विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम के अंत में दी जाने वाली वार्षिक परीक्षा उदाहरण है, तो ये कहलाती है क्या? मूल्यांकन। ठीक है, मूल्यांकन द्वारा पता चलता है कि छात्र ने कितना सीखा है। ठीक है, अगला है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में अनुकूलन है, तो यह हो जाएगा विद्यार्थी की आवश्यकता को समायोजित करने के लिए आकलन, सामग्री, पाठ्यचर्या और कक्षा के वातावरण को समायोजित करना। ठीक है, ऑप्शन डी।
अगला है, अभ्यास का नियम किसके द्वारा दिया गया? तो ये नियम दिया था थॉर्नडाइक ने, ये आपने सेमेस्टर टू में देखा होगा। अगला है, निम्न में से कौन प्राथमिक पुनर्बलन है? तो ये प्रश्न आप मैस्लो के अभिप्रेरणा सिद्धांत से भी कर सकते हैं। और देखिए प्राथमिक पुनर्बलन कौन सा है? भोजन, क्योंकि ये हमारी क्या है, प्राथमिक आवश्यकता है। अगर आप इन चारों को देखें ऑप्शनों को, तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि इनमें सबसे पहले आपको क्या चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों के सीखने को प्रभावित करने वाला बाह्य कारक कौन सा है? ठीक है, बाहर की बात हो रही है, तो आत्मप्रत्यय तो नहीं होगा क्योंकि आंतरिक है। रुचि, तो रुचि ये भी नहीं होगा। अभिक्षमता, ये भी अपनी क्षमता है, तो ये भी नहीं। ये है टीएलएम, ठीक है। तो जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल है वो बाहर से, ठीक है, बाहर से आपको दिया जा रहा है, उससे आपको पढ़ाया जाता है, तो ये विद्यार्थियों के सीखने को प्रभावित करता है बाहरी रूप से, ठीक है, तो ये बाह्य कारक हो गया। अगला है, श्रव्य दृश्य अध्येता के लिए सीखने की कौन सी विधि अच्छी है? Which of the following learning method is good for audio visual learners? तो देखिए, पाठ से संबंधित मुख्य बिंदुओं को बोलना, पाठ से संबंधित मुख्य बिंदुओं को बोलना व साथ साथ श्यामपट्ट पर लिखना। तो देखिए ऑडियो वीडियो है ना, तो बोला भी और लिख भी दिया, तो विजुअल भी हो गया, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला है कथन और उसकी व्याख्या। तो देखिए कथन क्या है, संसक्तता समूह सदस्यों के बीच एकता, बद्धता एवं परस्पर आकर्षण को इंगित करती है, ठीक है। जैसे जैसे समूह अधिक संसक्त होता है, समूह के सदस्य एक सामाजिक इकाई के रूप में विचार, अनुभव एवं कार्य करना प्रारंभ करते हैं और पृथक्कृत व्यक्तियों के समान कम। देखिए, cohesiveness refers to togetherness, binding and mutual attraction among group members, ठीक है। और इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, as the group becomes more cohesive, group members start to think, feel and act as a social unit and less like isolated individual. तो यहाँ पर कथन भी सही है और उसकी व्याख्या दोनों सही है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है, चंद्रमा और सूर्य, इन दो शब्दों का प्रयोग करते हुए एक कविता बनाइए। तो देखिए कविता बनाने को दी है, तो यह किस प्रकार का प्रश्न है? तो यह सृजन आधारित, ठीक है, क्योंकि अब क्या करेगा बालक, चंद्रमा और सूर्य से संबंधित एक कविता खुद बनाएगा ना, तो उससे उसकी सृजनात्मक शक्ति पता चलेगी, है ना, तो सृजन पर आधारित है ये। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संज्ञानात्मक पक्ष का एक उदाहरण है? तो ऑप्शन डी, अवधारणा की व्याख्या करना, ठीक है।
अगला है, शिक्षक को विद्यार्थियों का आकलन किस प्रकार के प्रश्नों द्वारा करना चाहिए? तो प्रोजेक्ट पर आधारित प्रश्न, बिल्कुल, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ये भी, और निबंध आधारित प्रश्न, तो सभी प्रश्नों को, ठीक है, उपरोक्त सभी हो जाएगा आंसर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? अधिगम अक्षम बच्चों को किसी भी प्रकार की विशेष शिक्षण विधि की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए, एक तो यहाँ पर लिखा है किसी भी, एक्सट्रीम स्टेटमेंट हमेशा ज़्यादातर रॉन्ग ही होते हैं, और उन्हें विशेष शिक्षण विधि की आवश्यकता क्यों नहीं है? है ना, ज़रूरत तो पड़ेगी। अगला है, पूर्ण दृष्टिबाधित बच्चे बड़े अक्षर वाली पुस्तक पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगला है इसमें मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों के लिए वैयक्तिक शिक्षण योजना बनाने की आवश्यकता है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। मानसिक रूप से जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए स्पेशल शिक्षण योजना होनी चाहिए, ठीक है, वैयक्तिक आधार पे, इंडिविजुअलाइज, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चे की समझ को आकलित करने के लिए सबसे अच्छा है? ठीक है, देखिए बच्चे की समझ को जानना है आपने, तो सूरज किस दिशा से निकलता है, तो ये तो डायरेक्ट उसको पता है, आपने सीधा उसे बता रखा है कि भाई पूर्व से अगर निकलता है, तो इसमें उसकी कुछ समझ तो नहीं पता चल रही। अगला है 15 अगस्त के दिन क्या हुआ, ये भी नहीं। अगला है भारत के प्रधानमंत्री का नाम, ये भी नहीं। लेकिन आप अगर अंतिम देखेंगे, धूप में कपड़े जल्दी क्यों सूखते हैं, तो यहाँ से पता चलेगा कि उसकी इस संकल्पना पर कैसी पकड़ है, ठीक है। तो यदि वह उसको समझता होगा तभी वह उत्तर बता पाएगा, ठीक है। तो इससे हम आकलन कर सकते हैं उसकी समझ का। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित में से सृजनवाद का सिद्धांत है, ठीक है, सृजनवाद, कंस्ट्रक्टिविज्म, तो ये क्या है? देखिए, बच्चे अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं। जो बच्चे हैं, जो उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया और उसका अब क्या होगा, सृजन होगा, ठीक है। अगला क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के संदर्भ में सत्य है? देखिए विकास की बात हो रही है, दो आपने चीजें पढ़ी होंगी, एक है वृद्धि, एक है विकास, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, बिल्कुल, देखिए मनुष्य का विकास सदा चलने वाली प्रक्रिया है। दूसरा है, विकास के कुछ आयामों या घटकों में वृद्धि हो सकती है, ठीक है, जो विकास के कुछ आयाम है, डायमेंशन है, उनमें वृद्धि हो सकती है, जबकि दूसरे ह्रास का प्रदर्शन करते हैं, हाँ ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। अगला है, शारीरिक अंगों अथवा संपूर्ण जीव की बढ़ोतरी को विकास कहते हैं, तो नहीं, ये विकास नहीं है, तो वृद्धि है, ठीक है। अगला है, विकास का मापन अथवा मात्राकरण किया जा सकता है, तो ये भी वृद्धि के बारे में बात होती है कि वृद्धि को आप माप सकते हैं ना कि आपकी कितनी हाइट बढ़ी, कितना वेट बढ़ा, लेकिन विकास का मापन थोड़ी किया जाएगा कि आपका कितना विकास हुआ, आप उसको एक वैल्यू नहीं दे सकते। तो थर्ड और फोर्थ तो रॉन्ग हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वन कॉमा टू। अगला है, निम्नलिखित में से स्थूल पेशीय कौशल है, ठीक है। देखिए स्थूल पेशीय मतलब ग्रॉस मोटर स्किल, देखिए ग्रॉस मोटर स्किल क्या हो गई, मोटा मोटे तौर पर जो स्किल है, तो उछलना कूदना बिल्कुल सही। दूसरा है सीढ़ी पर चढ़ना उतरना, और ये है दौड़ना, तो ये होते हैं स्थूल पेशीय कौशल। अब यहाँ पर देखिए सेकंड में लिखा है ब्लॉक बनाना, तो ब्लॉक बनाना स्थूल नहीं है बल्कि सूक्ष्म है, ठीक है, क्योंकि इसके लिए उंगलियों के सहारे वर्क किया जाता है, ठीक है, बहुत बारीकी से। तो यहाँ पर हो जाएगा स्थूल पेशी पूछा था तो one three four, option D. अगला प्रश्न देखें, देखिए यह है क्रिया प्रसूत अनुबंधन किसके द्वारा दिया गया, operant conditioning was given by, तो ये दिया था स्किनर ने, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है टी ए टी क्या है, तो टी ए टी क्या है, टी ए टी है एक व्यक्तित्व परीक्षण, ठीक है। अगला है निम्नलिखित में से बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक है। तो देखिए बच्चों का सामाजिक विकास शुरुआत में सबसे स्टार्टिंग से ही माता पिता से शुरू होता है, फिर बाद में विद्यालय में भी, ठीक है। देखिए गुणसूत्र का इसमें कोई रीज़न नहीं है क्योंकि सामाजिक विकास ये तो फिर गुणसूत्र जैविक हो गया। तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। अगला है सहयोग एवं प्रतिस्पर्धा को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो देखिए सहयोग और प्रतिस्पर्धा को कौन प्रभावित करेंगे, पुरस्कार संरचना, ठीक है, इससे पारस्परिक संप्रेषण, ठीक है, कम्युनिकेशन होगा जो इंटरपर्सनल, और पारस्परिकता, तो तीनों ही, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वन टू थ्री। अगला क्या है, जेंडर क्या है। तो देखिए जेंडर क्या है, जेंडर होता है पुरुष या महिला होने का मनोवैज्ञानिक और सामाजिक सांस्कृतिक आयाम, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन पोर्टफोलियो के अंग हैं, ठीक है। तो पोर्टफोलियो में आ जाता है प्रोजेक्ट भी, सृजनात्मक लेखन कार्य भी, क्राफ्ट वर्क भी, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला है ब्लूप्रिंट एक त्रिआयामी चार्ट है, ठीक है, थ्री डायमेंशनल चार्ट है जिसमें अधिभार दिया जाता है, जिसमें वेटेज दिया जाता है। तो देखिए आकलन के उद्देश्यों को, विषय क्षेत्र को और प्रश्न के प्रकारों को, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है डिसकैलकुलिया एक प्रकार की अधिगम अक्षमता है जिसका संबंध है। तो देखिए यहाँ अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि यह कैलकुलेशन से संबंधित है, तो यह हो जाएगी गणना की समस्या, आंसर सी। और लास्ट प्रश्न है CDP का, यदि एक बच्चा शिक्षक द्वारा दिए गए प्रश्न उत्तर याद करता है और स्पष्ट लिखता है तब उसकी माँ उसे टॉफ़ी देती है, यह दर्शाता है कि बच्चा, तो यह हो जाएगा बाह्य रूप से अभिप्रेरित है, क्योंकि जब माता द्वारा टॉफ़ी दिया जाना क्या है, बाह्य रूप से प्रेरणा है ना, तो यह बाह्य रूप से अभिप्रेरित है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो ये थे UTET 2023 के CDP के प्रश्न। आपको कितने प्रश्नों के उत्तर आते थे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने मित्रों के साथ।
और यदि आप UTET की तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।